अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है, क्योंकि आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि उर्दू में मजमून लिखना यानी कि ऐसे लिखना बता दीजिए, और इसीलिए मैं ये वीडियो अपलोड की हूँ, जिसमें मैं आप लोग को ये तो बताऊँगी ही कि उर्दू में कैसे ऐसे यानी कि निबंध को लिखा जाता है, उसके साथ साथ हंड्रेड परसेंट सही trick बताऊँगी, जिसको समझने के बाद ना आपको दुनिया का कोई भी टॉपिक क्यों ना दे दिया जाए, आप उस टॉपिक पर आसानी से मजमून यानी कि निबंध लिख सकते हैं। ठीक है, इतना ये धांसू trick है और इसमें सात बातें हैं, सात बातों को आप लोगों को ध्यान में रखना है। ठीक है, आप वो गाना सुने हैं ना कि सात समुंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, बिल्कुल उसी तरह सात समुंदर से आप लोगों को ये सात बातें ध्यान में रखना है। इन सात बातों को अगर समझ जाते हैं तो आपको दुनिया का कोई भी टॉपिक क्यों ना दे दिया जाए, उस टॉपिक के पीछे आप बहुत सारी बातों को लिख कर एक मजमून खड़ा कर सकते हैं। ठीक है, एक निबंध तैयार कर सकते हैं और सिर्फ सौ डेढ़ सौ लफ्ज़ों में नहीं बल्कि ढाई तीन सौ लफ्ज़ों में आप मजमून लिख सकते हैं। इतना ये धांसू trick है, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट trick. और ज़रूरी नहीं है कि इस trick का यूज़ आप उर्दू में करेंगे, इस trick का यूज़ आप हिंदी में भी निबंध लिखने के लिए कर सकते हैं, इंग्लिश में भी ऐसे लिखने के लिए कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि ये जो वीडियो है आप लोगों को छोटा पैकेट में बड़ा धमाका है, तीनों तरफ से टेंशन ख़त्म हो जाएगा। इस trick के ज़रिए से आप हिंदी, उर्दू और इंग्लिश तीनों लैंग्वेज में आसानी से मजमून यानी कि निबंध लिख सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग सबसे पहले इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि सभी के पास ये वीडियो पहुंचे और सभी को ये trick मालूम चले और उन लोगों का भी भला हो। ठीक है, और उसके अलावा अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जो पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हैं तो उनका तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप लोग भी लाइक शेयर वगैरह कर दीजिए। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस trick को समझ लेते हैं और ये भी समझ लेते हैं कि कैसे उर्दू में ऐसे यानी कि निबंध लिखा जाता है। ठीक है, तो चलिए देखिए trick क्या है। trick में ये सात बातें हैं, क्या, क्यों, कैसे, कब, कहाँ और उसका फ़ायदा और नुकसान। यानी कि जिस भी टॉपिक पर आप लोगों को मजमून लिखना है उस टॉपिक को उठा लेना है और वन बाय वन कर कर ये सातों सवाल अपने आप से पूछना है। मान लीजिए ईद पर आप लोगों को मजमून लिखना है, निबंध लिखना है, तो ईद ले लीजिए और अपने आप से सबसे पहला सवाल कीजिए क्या, यानी कि ईद क्या है। आप लोग को अपने आप से सवाल करना है और आपको अपने आप से जवाब भी मिल जाएगा। आपको अपने माइंड से आंसर देना है कि ईद क्या है अपनी भाषा में। ठीक है, तो आपको जवाब ज़रूर मिला होगा कि ईद जो है वो मुसलमानों का अहम त्यौहार है। ईद का मानी होता है खुशी, यानी कि ईद का दिन खुशी लेकर आता है, ईद के दिन को खुशी का दिन भी कहते हैं। तो जो भी आपके अंदर से जवाब निकले वो आप लोगों को बस लफ्ज़ों को सजा कर लिख लेना है। तो यहाँ पर आप जो ये आंसर दिए खुद से दिए, यहाँ पर मैं आप लोगों को ये जो आंसर बताई वो खुद से अपने माइंड से सोचकर अपने आप से निकला। तो जब आप अपने आप से खुद से सवाल करेंगे तो आंसर भी आप लोगों के अंदर से ऑटोमेटिकली निकलेगा। ठीक है, ईद क्या है? तो ईद मुसलमानों का अहम त्यौहार है। ईद का मानी होता है खुशी, यानी कि ईद के दिन को हम लोग खुशी का दिन भी कहते हैं।
तो इतना जो कुछ भी आप लोगों को मैं बोली बस उसको लिख देना है लफ्ज़ों को सजाकर, दो तीन लाइन में ये हो जाएगा। और फिर अगला सवाल कीजिए, क्या करना है सवाल, क्यों, यानी कि ईद क्यों मनाया जाता है। फिर अपने आप से सवाल कीजिए कि ईद क्यों मनाया जाता है, तो फिर आप लोग के अंदर से ऑटोमेटिकली जवाब निकलेगा कि रमज़ान के तीस दिन के रोज़े ख़त्म होने के बाद अगले दिन खुशी के तौर पर ईद का त्यौहार मनाया जाता है। तो इस तरह आप लिख सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि जितना मैं बोली उतना ही लिखेंगे आप लोग, आप अपने हिसाब से जो भी आप लोगों को आंसर मिला आप लोगों के माइंड में, आप लोगों को लग रहा है कि हाँ ये सही है, उसको लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। तो देख रहे हैं अपने आप से आंसर क्रिएट हो रहा है यहाँ पर। फिर अगला सवाल कीजिए, ईद कैसे मनाया जाता है, तो फिर आप लोगों को अपने आप से ही जवाब मिलेगा कि ईद के दिन जितने भी मुसलमान भाई, जितने भी मुसलमान होते हैं वो सुबह सवेरे उठते हैं, नहा धोकर तैयार होते हैं और इत्र वगैरह लगाकर मस्जिद या फिर मदरसा या फिर बड़े मैदान में जहाँ पर ईद का नमाज़ पढ़ाया जाता है वहाँ पर जाकर दो रकात नमाज़ अदा करते हैं और ख़ुद फिर उसके बाद खुतबा करते हैं और खुतबा करने के बाद एक दूसरे से गले मिलकर मुबारकबाद देते हैं। तो इतना लंबा चौड़ा, आप जितना लंबा चौड़ा हो सके उतना लंबा चौड़ा लिख सकते हैं। देख रहे हैं, अभी मैं बोलूँ तो बहुत लंबा चौड़ा बोल सकती हूँ। इस दिन बच्चों के लिए और भी ज़्यादा खुशी का दिन होता है, क्योंकि वो इसलिए खुश होते हैं क्योंकि उनको नया नया कपड़ा मिलता है। जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं उनको पैसे भी देते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा खुशी जो है वो बच्चों को होती है, वो भी एक्साइटमेंट के साथ सुबह सवेरे उठते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहें जितना लंबा हो सके उतना लंबा लिख सकते हैं, बस आप लोगों को अपने आप से सवाल करना है और फिर अपने आप से जवाब लिखना है, ऑटोमेटिक आप लोगों के अंदर से जवाब निकलेगा, ठीक है। अगला सवाल कीजिए कि ईद कब मनाया जाता है, तो ईद रमज़ान के तीस रोज़े ख़त्म होने के बाद अगले दिन मनाया जाता है, ठीक है। ईद कहाँ मनाया जाता है, तो ईद घर पर, जिस गांव में आप रहते हैं उस गांव में मनाया जाता है, ठीक है। सुबह सवेरे उठकर जितने भी मुसलमान होते हैं वो नमाज़ पढ़ने जाते हैं, दो रकात नमाज़ अदा करके खुतबा करके एक दूसरे से गले मिलते हैं, सवैया खाते हैं और वो अपने घर पर ईद, अपने गाँव में ईद मनाते हैं, ठीक है। लंबा चौड़ा आप लोग करके लिख सकते हैं। और ईद का जो बोला जाता है ख़ास मिठाई, वो सेवैया होता है, ठीक है। सेवई आप लोग खाए भी होंगे, लच्छा सेवई, तो वही जो भी मतलब आप लोगों को याद है वो लिख देना है लंबा चौड़ा कर कर। ईद के क्या फ़ायदे हैं, तो फिर से आप लोगों को अपने अंदर से जवाब मिलेगा कि ये जो ईद का दिन है वो मोहब्बत और भाईचारगी का पैगाम लेकर आता है। ईद के दिन एक दूसरे के दुश्मन लोग भी एक दूसरे के गले मिलते हैं, ठीक है, और अच्छी और प्यारी प्यारी बातें करते हैं। ईद का दिन जो है वो लोगों के बीच भाईचारगी पैदा करता है, लोगों के बीच मोहब्बत पैदा करता है, ठीक है, दुश्मनी को ख़त्म कर देता है और इस्लाम की तरफ मुतवज्जह करता है मुसलमान लोगों को, ठीक है। तो ये सारी फ़ायदे आप लोग लिख सकते हैं ईद के। और नुकसान, ईद का तो नुकसान तो मतलब है नहीं, लेकिन आप लोगों को अगर कोई नुकसान दिखाई दे ईद का तो आप लोग लिख लीजिएगा, है ना। जहाँ तक मुझे लगता है कि ईद का कोई नुकसान तो है नहीं, लेकिन अगर दिख लेकिन यहाँ पर ईद का नुकसान नहीं ना है, लेकिन कोई कोई ऐसा टॉपिक होता है जिसका फ़ायदा भी होता है और नुकसान भी होता है, और कोई कोई ऐसा टॉपिक होता है जिसका नुकसान ही होता है, उसका फ़ायदा नहीं होता है। तो जिस चीज़ का फ़ायदा आप लोगों को दिखाई दे उसका फ़ायदा लिख देना है, नुकसान भी दिखाई नुकसान भी लिख दीजिए। अभी यहाँ पर ईद का नुकसान नहीं है इसलिए नुकसान छोड़ दीजिएगा, सिर्फ फ़ायदा लिख कर और कंप्लीट कर दीजिएगा। तो इतना जितना भी मैं आप लोगों को बताई, ये सारी चीज़ों को अगर लफ्ज़ों को सजा कर लिख लेंगे तो एक पेज का आप लोग का हो जाएगा मजमून, ठीक है। इसी तरह जिस भी टॉपिक पर अगर आप लोगों को मजमून लिखना है, बस उसका ले, उसको ले लीजिए और अपने आप से एक एक कर कर ये सवाल कीजिए। जैसे कि मान लीजिए आप कंप्यूटर पर लिख रहे हैं, एग्ज़ाम में आप लोगों को पूछ दिया कंप्यूटर पर मजमून लिखिए, तो कंप्यूटर ले लीजिए और अपने आप से सवाल कीजिए कि कंप्यूटर क्या है, तो आप लोगों को आंसर मिलेगा कंप्यूटर जो है वो एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कंप्यूटर क्यों बनाया गया, तो लोगों को आसान, मतलब काम को आसान बनाने के लिए, जोड़ घटाव गुणा भाग वगैरह जो भी आप लोगों के मन में आंसर आता है वो लिखते जाइए लफ्ज़ों को सजाकर। कंप्यूटर कैसे बनाया गया, कब कहाँ, कंप्यूटर के क्या फ़ायदे हैं, कंप्यूटर के क्या नुकसान है, कंप्यूटर कितने टाइप के होते हैं, इस तरह करके आप लोग खुद से भी लिख पाएंगे। तो एक तरह से मजमून तैयार हो जाएगा आप लोगों का ढाई तीन सौ लफ्ज़ों का, ठीक है। तो इस तरह करके आप लोग किसी भी टॉपिक पर आसानी से मजमून लिख सकते हैं। मान लीजिए आप लोग को ताजमहल पर मजमून लिखना है, तो ताजमहल क्या है, तो ताजमहल दुनिया के सात अजूबे में से एक अजूबा है। ताजमहल एक महल है, यानी कि इमारत है। तो इस तरह करके आप लोग लिख सकते हैं। फिर अगला सवाल पूछिए, ताजमहल क्यों क्यों बनवाया गया ताजमहल, तो आप लोगों को मालूम होगा शाहजहाँ ने बनवाया था। जब उनकी वाइफ जो बीवी थी मुमताज़, वो बीमार थी और इंतकाल करने वाली थी, तो उन्होंने शाहजहाँ से कहा कि हमारी मोहब्बत का एक ऐसे, एक ऐसा निशानी बनाइए जिसे दुनिया याद रखे और दुनिया के ख़त्म होने तक वो मतलब इस दुनिया में स्थित रहे, ठीक है। तो शाहजहाँ जो है वो मुमताज़ की याद में, अपनी बेगम की याद में वो ताजमहल बनाते हैं, जिसको मुमताज़ महल भी बोला जाता है। ताजमहल कैसे बनाया गया, तो ताजमहल जो है 16 साल में बनाकर तैयार किया गया था, जिसमें 18 करोड़ रुपया खर्च हुआ था और 20 हज़ार मजदूर जो है वो लगातार काम, हर रोज़ काम किया करते थे। तो इस तरह करके आप लंबा चौड़ा लिख सकते हैं। ताजमहल कब बनाया गया, तो नहीं मालूम है एग्जैक्ट डेट की, मतलब कब बनाया गया, तो आप लोग लिख सकते हैं कि आज से मतलब बहुत साल पहले बनाया गया था ताजमहल। ताजमहल कहाँ बनाया गया, तो आगरा में बनवाया गया, जमुना नदी के किनारे, ठीक है। ताजमहल के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, ये आप अपने आप से क्वेश्चन करके और ख़ुद से आंसर देकर लिख सकते हैं। बहुत ही सिंपल है। तो अब चलिए इसी trick का यूज़ करके मैं एक टॉपिक पर मजमून लिखी हूँ, जो कि आप लोग के टेंथ क्लास के एग्ज़ाम में हर साल इसी टॉपिक पर मजमून लिखने के लिए बोलता है, जिस टॉपिक पर मैं मजमून लिखी हूँ। तो चलिए वो टॉपिक क्या है और उस पर कैसे मजमून लिखा गया है उसको देखते हैं। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब देखिए, मैं इसी trick का यूज़ करते हुए एक मजमून लिखी हूँ। कौन से टॉपिक पर? तो मुहर्रम पर। मैं इसी trick का यूज़ की हूँ और इस ये सारा इतना बात मैं लिख दी हूँ, इतना लंबा चौड़ा मजमून लिख दी हूँ एक बोर्ड का। तो चलिए मैं एक एक कर कर मैं आप लोग को अब पढ़ कर बताती हूँ कि किस तरह मैं मजमून लिखी हूँ। देखिए, मुहर्रम पर मजमून लिखना है तो सबसे पहले अपने आप से सवाल कीजिए कि मुहर्रम क्या है। तो मैं अपने आप से सवाल की कि मुहर्रम क्या है, तो देखिए मैं लिखी कि मुहर्रम इस्लामी साल का पहला महीना है और इस महीने से इस्लामी मज़हब के नए साल की शुरुआत होती है। देख रहे हैं कितना अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखी हूँ मैं। आप लोग को क्या समझ में आया कि मुहर्रम जो है वो इस्लामी साल का, हमारे इस्लाम मज़हब का सबसे पहला महीना है और इस महीने से इस्लाम मज़हब के नए साल की शुरुआत होती है। ठीक है, इसी महीने में इस्लाम का, इस्लाम की सबसे अलमनाक वाक़या करबला में पेश आई, यानी कि इसी महीने में, ठीक है, मुहर्रम के महीने में ही हमारे इस्लाम मज़हब का सबसे दुखद घटना हुआ। ठीक है, आगे देखिए, अब दूसरा सवाल कीजिए, मुहर्रम क्यों क्यों मनाया जाता है, मुहर्रम क्यों मनाया जाता है? तो देखिए कि मुहर्रम की 10 तारीख को करबला में इमाम हुसैन और उनके साथ सैकड़ों मुसलमान शहीद हुए। हक व बातिल के इस जंग में मुसलमानों का मुखालिफ यज़ीद था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा ख़ानदान इस जंग में शहीद हो गए और इसीलिए हज़रत इमाम हुसैन की शहादत की याद में मुहर्रम मनाया जाता है। मुहर्रम जो है वो क्यों मनाया जाता है? तो मुहर्रम इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि मुहर्रम की 10 तारीख को, ठीक है, मुहर्रम की 10 तारीख को हमारे इमाम हुसैन और उनके साथ सैकड़ों मुसलमान करबला में शहीद हो गए। हक व बातिल के इस जंग में, यानी कि सच और झूठ के इस जंग में ना, जो मुसलमानों का सबसे बड़ा विरोधी था, मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन था, वो था यजीद। ठीक है, सबसे बड़ा दुश्मन। ठीक है, और हमारे इमाम हुसैन को दुश्मनों ने घेर लिया था और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा ख़ानदान जो है इस जंग में शहीद हो गया। और इसीलिए देखिए, और इसीलिए हज़रत इमाम हुसैन की शहादत की याद में हम ये मुहर्रम मनाते हैं। ठीक है, अब देखिए अगला सवाल क्या है कि मुहर्रम कैसे मनाया जाता है। तीसरा सवाल क्या है, देखिए मैं वन टू थ्री इसीलिए लिखी हूँ कि ताकि आप लोगों को मालूम चल जाए कि ये पहला क्वेश्चन है क्या, दूसरा क्वेश्चन है क्यों, तीसरा क्वेश्चन है कैसे। लेकिन आप लोगों को ये वन टू थ्री नहीं लिखना है, याद रखिएगा। मैं यहाँ पर one two three four five six ये आप लोगों को समझाने के लिए लिखी हूँ कि यहाँ से मैं तीसरा क्वेश्चन स्टार्ट की हूँ जो अपने आप से पूछी हूँ, फिर चौथा क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर। ठीक है, तो इस तरह। तो देखिए तीसरा क्या है, अपने आप से क्या पूछना है, तीसरा सवाल, मुहर्रम कैसे मनाया जाता है, मुहर्रम कैसे मनाया जाता है? तो मुहर्रम में हज़रत इमाम हुसैन की शहादत की याद में मुसलमान जो होते हैं दस दिनों तक मातम करते हैं और शहादत की गम को याद करते हैं। अब तो मुहर्रम में बजाय मातम के ढोल बाजे और नाच गाने होते हैं, जो कि सरासर जो कि सरासर इस्लामी दुश्मनी है। ठीक है, जो मुहर्रम है उसको कैसे मनाया जाता है? तो मुहर्रम में हज़रत इमाम हुसैन की शहादत की याद में मुसलमान जो होते हैं दस दिनों तक मातम करते हैं और शहादत की गम को याद करते हैं। ठीक है, अब जो है आजकल का जो मुहर्रम वैसा नहीं मनाया जाता है। अभी का मुहर्रम जो है ना ढोल बाजे और नाच गाने के साथ मनाया जाता है। अब लगभग सभी गाँव में ऐसा हो गया है, सभी गांव के जितने भी मतलब मुहर्रम गांव के लोग मुहर्रम मनाते हैं वो ढोल बाजे और नाच गाने के साथ ही मनाते हैं। सभी जगह अब ऐसा सिस्टम फैल गया है जो कि सरासर इस्लामी दुश्मनी है। ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि आप ढोल बाजे और नाच गाने के साथ मुहर्रम को बनाएं। बताइए, इतना मतलब दुखद घटना हम लोग के लिए क्या हो सकती है कि इसी मुहर्रम के महीने में हज़रत इमाम हुसैन की शहादत हो गई थी, शहीद हो गए थे। इससे बड़ा दुखद घटना क्या हो सकती है? और इसी गम का इजहार किया जाता है, ठीक है। और आप लोग स्टूडेंट हैं, आप एक तरह से विद्यार्थी हैं, आप इस बात को समझिए और अपने आसपास के लोगों को भी समझाइए कि जब मुहर्रम आए तो इस तरह से ढोल बाजी और नाच गाने ना निकालें। तो इस तरह का जो गलत रूट पकड़ रहे हैं ना लोग, ढोल ताशे वगैरह बजा रहे हैं, तो इस इसको आप लोग समझाने की कोशिश कीजिए, मतलब जिस हद तक हो सके, ठीक है। ऐसा नहीं करना चाहिए और आजकल सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है, क्या बताएं। चलिए आगे बढ़िए। चार नंबर अब क्वेश्चन क्या करना है कि मुहर्रम कब मनाया जाता है। अपने आप से क्वेश्चन करना है कि मुहर्रम कब मनाया जाता है। तो ये जब मैं अपने आप से क्वेश्चन की तो देखिए क्या आंसर निकल कर आया, मुहर्रम की दस तारीख तक यह मातम किया जाता है। दस मुहर्रम को यौम आशूरा भी कहते हैं, जिस दिन रोज़ा भी रखा जाता है। देख रहे हैं कितना आसान तरीके से ये आप लोगों का लिखा गया। आगे बढ़िए, पांचवा सवाल आप लोग अपने आप से क्या करेंगे कि मुहर्रम कहाँ मनाया जाता है। ये पांचवा सवाल है कि मुहर्रम गम का महीना है और इस महीने महीने की पहली तारीख से लेकर इस महीने की पहली तारीख से लेकर दसवीं तारीख तक घर पर इबादत या मस्जिद में जाकर इबादत करनी चाहिए और शुहदाए करबला की रूह को बख्शना चाहिए। इस महीने में जो है ढोल ताशे न बजाकर इस महीने में क्या करना चाहिए हम लोगों को, पहली तारीख से लेकर दसवीं तारीख तक घर पर हो सके नहीं तो मस्जिद में जाकर इबादत करना चाहिए और शुहदाए करबला की रूह को बख्शना चाहिए, ठीक है, ना कि जलसा जुलूस निकालकर ढोल ताशे या फिर ढोल बाजे बजाकर खुशी का इजहार करना चाहिए। आगे बढ़िए, अगला सवाल क्या करेंगे, छः नंबर सवाल अपने आप से कि मुहर्रम के क्या फ़ायदे हैं, मुहर्रम मनाने के क्या फ़ायदे हैं। तो इसका फ़ायदा देखिए मैं लिखी हूँ, इससे हमारा इस्लाम मज़हब और इस्लाम मज़हब में रह रहे लोगों का ईमान मजबूत होता है। इससे हमारे आने वाले नस्लें भी इस्लाम मज़हब की तरफ मुतवज्जा होते हैं। देखिए इसमें यही बताया गया है कि मुहर्रम के क्या फ़ायदे हैं। तो मुहर्रम से हमें यही फ़ायदा होता है कि इससे हमारा इस्लाम मज़हब और भी मजबूत होता है और इस्लाम में इस्लाम मज़हब में रह रहे लोग भी जितना होते हैं उनका ईमान मजबूत होता है। और उसके अलावा इससे हमारे आने वाले जो नस्लें हैं, हमारे आने वाली जो पीढ़ी है, ठीक है, वो भी इस्लाम मज़हब की तरफ मुतवज्जह होती है, अट्रैक्ट होते हैं, आकर्षित होते हैं। मुहर्रम के नुकसान क्या है, अब ये आप अपने आप से सवाल करेंगे कि मुहर्रम के क्या नुकसान है। तो नुकसान देखिए क्या है, मैं नुकसान भी लिखी हूँ यहाँ पर सोचकर, लेकिन इसका नुकसान यह है कि कुछ मुसलमान कुछ मुसलमान।
इस गम को खुशी से ढोल बाजे और नाच गाने के ज़रिए मनाकर गैर कौमों को यह पैगाम देते हैं कि यह खुशी का त्यौहार है, जबकि यह एक गम का महीना है। देख रहे हैं, मैं इसका नुकसान भी लिख दी हूँ कि ये जो मुहर्रम है इसका नुकसान यही है कि कुछ मुसलमान ऐसे होते हैं कि इस गम के महीने को, इस गम को खुशी से ढोल बाजे नाच गाने के ज़रिए मनाकर और गैर गैर कौमों के जितने भी लोग हैं, गैर कौम के जितने भी लोग हैं, उनको यह पैगाम देते हैं, ये संदेश देते हैं कि ये जो मतलब मुहर्रम है ये खुशी का त्यौहार है, जबकि ये मुहर्रम खुशी का कोई त्यौहार नहीं है, ये एक गम का महीना है। ठीक है, तो देखिए मैं इसका नुकसान भी लिख दी हूँ। तो इसी तरह ये सात सवाल आप लोगों को करना है अपने आप से, और आप दुनिया का कोई भी टॉपिक ले लीजिए, आसानी से आप किसी भी टॉपिक पर मजमून यानी कि निबंध लिख सकते हैं, सिंपल। ठीक है, I think आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इस मजमून या फिर इस trick से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। ठीक है, फ़िलहाल आप लोग एक ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं आप लोग को दे रही हूँ रमज़ान पर लिखने का मजमून, आप लोग रमज़ान पर मजमून लिखिए इसी trick का यूज़ करके। ठीक है, और कोशिश कीजिए कि आप बहुत अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिख पाएँ। ठीक है, I think मेरा ये trick और ये पूरा मेरा मजमून समझ में आया होगा। ठीक है, तो समझ में आया जो कुछ भी समझाई तो अब लाइक किए बिना आप कहीं नहीं जाइएगा। ठीक है, लाइक कर कर ही जाइए। जो कुछ भी मैं समझाई वो समझ में आया तो कमेंट कर कर भी बता दीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आप लोगों को समझ में आया तो मुझे और भी वीडियो और और भी आप लोगों के लिए मेहनत करना चाहिए। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।